हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोंध था वैसनमुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ अभी अभी साउथ में मतलब दक्षिन भारत में काफी सारी हलचल मश गई है क्योंकि तेलबू न्यूच चैनल जो थी उसके एंकर राधिकार एड़ी उसने खुदकुशी कर लिया एक एप्रिल दोजार आठरा को उसने खुदकुशी किया पांचवी मंजिल से वो कूद गई उसने चिठी में लिखा है कि माय ब्रेन इसमा एनिमी मतलब मेरा जो मस्तिश्क है ब्रेन जो है तो वही सबसे बड़ा मेरा दुश्मन है मानुवी ब्रेन जो है मस्तिश्क भेजा जिसको बोल सकते हैं और मन इनके जगडे में उसके ब्रेन ने विजय प्राप्त कर लिए ऐसा क्यों होता है देखो हमारी इंस्टिंक्ट जो है इंस्टिंक्ट वो रहती है कि नहीं हमने जीवन जीना चीए मतलब हर एक को जीवन जीने की बहुत इच्छा होती है मरने की किसी की इच्छा नहीं है फिर आदमी खुदकुशी क्यों कर लेता है क्या प्रॉब्लम है उसने वो जो परची लिखी है व परची में उसने लिखा कि my brain is my enemy गया उनको ऐसा रखता हिए जो भी खुदकुशिक कर लेते उनको ऐसा रगता है कि अभी जीना जो है वो चुत करदर है अब ही जीना जो है वो जीना दर्द दे रहा है it is more painful तो इससे अच्छा मैं मर गया या मर गई तो अच्छा है यहां से चुटकर आप आएंगे मतलब जीना जो है वो भी तकलिब दे हो गया है इससे अच्छा मर गया तो अच्छा है और इसलिए वो खुद कुशी कर लेते हैं क्योंकि हमारा जो है पेन प्लेजर प्रिंसिपल है जीवन जहां पेन है वो काम नहीं करेंगे जहां प्लेजर है वो करेंगे तो नाओ इस लेस पेनफूल टू डाय कम दर्द भराय भी मर जाना यह राधिकार एड़ी थी वो उसका तलाग हो चुका था सिंगल पेरेंट थी कफी सारे लोग है कि जो डिप्रेशन के मरीज है और वो खुदकुशी कर लेते हैं बार मालों भी नहीं पड़ता एक्चुली आत्मत्या करना है खुदकुशी करना है उसके लिए बहुत सार्स लगता है वो कहां से आता कहां से वो आता इसलिए है कि जीना भी मुश्किल होगा है मतलब वो बहुत तकलिप्द है तब ही मर जाना अच्छा है जो हमारे देश के आकड़े है 2015 के उसके मुताबिक हमारे देश में 1,33,623 लोगों ने खुदकुशी कर लिया और National Crime Record Bureau जो है उसके अनुसार 55,288 95,288 उसमें के पुरुष है और 42,088 महल है 42,088 लेडिस है उसमें से ये देखा गया कि नियूरो साइकेटरिक इलने जो है मतलब जो बिमारी है मनुविकार वो 42 प्रतिशत लेडिस में दिखाई गई और 29 प्रतिशत पुरुष में मानसिक बिमारी दिखाई गई लोंको मानसिक बिमारी थी जब डिप्रेशन होता है तो ऐसा नहीं कि ये हो सिर्फ मानसिक ही है हो सकता है कि उसको कोई शाडिक बिमारी है उसकी वज़े से डिप्रेशन आया हुआ है तो वो भी हमको देखना पड़ता है, जो साइकेडरिस्ट, कि उसको डिप्रेशन जो है, मतलब निराश और हताश जो है, उसमें और कुछ उसके साथ मिमरी है कि एक तो क्या होता, निराश है कि लक्षन जो है, वो है कि दुखी रहना या उदास रहना, खुद को दोश देना, बार बार रोना आना, बिना कुछ वज़ा का रोना आना, सुबह जल्दी निन खुल जाना, या दिन बर अच्छा रहना, शाम को बहुत जाए तकलिव हो जाना, खाना खाने की इच्छा निये होना है, ज्यादा खाना खाना, कभी किसका वज़न कम हो जाता है, ज्यादा जाता है आदमी कोई काम में मन ने लगता अटेंशन कॉंसेंटरेशन ने होता और खुद कुछ के वीचार बार बार आते रहते हैं बिना कुछ वजह कि और फिर इसमें यदि कुछ ज्यादा है मतलब कुछ कारण है तो फिर प्राब्लम में मतलब ऐसा है कि बिना कारण का बहुत बड़े-बड़े एक्ट्रेस एक्ट्रेस है या मतलब माने जाने हस्ती है स्टूडेंट्स है टेंध के या ट्विल्द के मतलब ऐसे जो लोग है वो खुद कुछ एक्दम फटाक से कर लेते है तो यह जो लक्षन है यह लक्षन में यह देखना है कि वह सिर्फ में मांसिक बीमारी है या फिर कोई शारीक बीमारी उसकी वज़े से वहाया हुआ है हो सकता है कि थारड की बीमारी है जिसमें डिप्रेशन आता है बेजे का ट्यूमर है या विटामिन डिफिशन्स है उसमें हो सकता है को यह देखना पड़ता है कि कोई और बीमारी है कि ज से डिप्रेशन आ सकता है तो हो ये देखना है कि weasco depression आने के लिए मतलब इस्में हुडासिंतահी कोई शारिक कारण से डिप्रेशन आया हुआ है इसलिए अभी अभी हमारा सिटिजन करके मतले नागरी करके हमारा यह फ्रस बनता है कि हमारे आसपास इदी ऐसे कुछ लोग है तो वो खुद इदी जाते नहीं है डॉक्टर के पास में तो उनको उनकी सलहा जैना और उनको डॉक्टर के तरफ लेके जाना कि यह लोगों को लगता है कि नहीं अभी कुछ बचाई नहीं है मेरे जीवन में बाहर से अच्छे दिखते हैं अंदर से पता नहीं क्या चल रहा है दिमाग में इसके उपाय क्या है कि एक तो दबाई लेना मेडिसिन लेना फिर ज्यादा डिप्रेशन नहीं तो रेगुलर एग्जरसाइस कसरत करते हैं रेगुलर ली शकारात्मक पढ़ाई करना मतलब मोटिवेशनल बुक से मोटिवेशनल वीडियो से वो देखना रेगुलर डायेट खाना बरबर खाना कोई एडिक्शन नहीं करना शराब अगरी कुछ लेना नहीं लोगों से मिलना जुलना आके लिए रहने का नहीं है और साइको थेरेपी कर लेना काउंसिलिंग कर लेना साइकेट इसको मिलके काउंसिलिंग करके जो विचार जो दिमाग में आ रहे है तो उसके लिए कॉगनिटीव भेवरी थेरेपी है वो अलग हो जाता है जीवन के तरब देखने का नजरिया तो साइको थेरेपी मानसवचार उसके साथ सद्दवाई यह दी करते है तो फिर से जो नौबत आई और राधिकारेड़ी के जो डेट से जो नया विचार एकदम चालू हो गया तो इसके लिए हम सतर के दी रहते है त आपके संपर्ग में काफी सारे लोगों की 10-15 परसेंट लोगों को डिप्रेशन कभी ना कभी जिंदगी में आता है तो कभी सारे ऐसे लोगों के आपके आजू-वाजू में 10-15 प्रतिशत लोग है जिनको कभी ना कभी ऊपर नीचे वो दिमाग का एमोशन हो जाता है तो अच्छा लागा जरू सब्सक्राइब करो मेरी चैनल और बेल का चिनना आता है उसके पर प्रेस करते हो तो मेरे चैनल के नोटिफिकेशन आपको मतलब वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली बार आजाएंगे आप जरूर आपके फेस्बूक के उपर वाटसेप ग्रूप के उपर है जिरू शेर करो Thank you very much